Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक तो नेक्स्ट रोज़गार मेले के बारे में कि जो नेक्स्ट रोज़गार मेला है वो कब कंडक्ट होने वाला है। साथ ही यहाँ पर जो है Group-D की भर्ती को ज़बरदस्ती लटकाने की जो कोशिश railway और सरकार के द्वारा की जा रही है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और उसके अलावा हम लोग बात करेंगे कि Group-D की जो, आ, डीवी की लिस्ट है, जैसे सेकंड डीवी, थर्ड डीवी, तो यहाँ पे कितनी लिस्ट तक जा सकती है। और ये बात कंफर्म है कि कुछ जोन में आपको 10 से 12 डीवी की लिस्ट भी देखने को मिलेंगी। अब ये मैं क्यों बोल रहा हूँ उसका मैं ऑफिशियल प्रूफ भी आपको दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं डीवी लिस्ट के बारे में। देखो यहाँ पे मैंने क्यों ये बात बोली है कि 10-10 डीवी की लिस्ट आएंगी, तो इसके लिए सबसे पहले अगर मैं आपको 2018 के बारे में बताना चाहूँ तो वेस्टर्न railway में 14 डीवी की लिस्ट आई थी, ठीक है। इसी तरह से कुछ और जोन में 8-9 लिस्ट तक आई थी, लेकिन सभी जोन में नहीं आई थी। तो अब यहाँ पे जो है इस बार डीवी की ज़्यादा लिस्ट आने के कई कारण मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूँ, अभी पिछले 2 से 3 दिनों के अंदर एनटीपीसी की 2-3 अपडेट आए हैं, जिसमें एक रांची की तरफ से अपडेट आया है और रांची में टेंथ, अ, जो डीवी की लिस्ट है वो यहाँ पे जारी की गई है। हालांकि उसमें स्टूडेंट कम ही है, 2 ही स्टूडेंट को बुलाया गया है, लेकिन ऐसी एनटीपीसी की वैकेंसी भी कमी थी। लेवल 5 में टेंथ लिस्ट आ चुकी है वहाँ पे, और जो सिक्स्थ लिस्ट है लेवल 2 की उसमें 6 स्टूडेंट को बुलाया गया है। तो देखो जब एनटीपीसी जैसे एग्जाम में 10-10 तक डीवी लिस्ट जा रही है तो Group-D में तो और भी ज़्यादा जाएंगी। क्यों जाएंगी? क्योंकि एक बात आप लोग देखो कि जो Group-D का Exam देता है वो सबसे एक तरह से लो लेवल का Exam देता है, उससे ऊपर वो एनटीपीसी भी उसने दिया होगा, उससे ऊपर उसने जीडी भी दिया होगा, सीजीएल भी दिया होगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट उधर सेलेक्ट होने के कारण यहाँ पे लिस्ट तो आएगी, लेकिन ये चीज़ ना सारी जोन पे लागू नहीं होती है। कुछ जोन आपको ऐसे भी देखने को मिलेंगे जहाँ पे 10 से 12, 13 या 15 तक भी हो सकता है कि डीवी की लिस्ट जारी की जाए, लेकिन कुछ जोन ऐसे भी हैं जहाँ पे 2-3 लिस्ट में ही सारा काम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। जोन टू जोन वेरी करता है, या आप प्रीवियस ईयर का डाटा भी उठा के देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे, अ, जिसके पॉइंट्स में मार्क्स कम है उसको तो यहाँ पे उम्मीद बना के रखनी है, और ये उम्मीद आपको लंबे समय तक बनानी पड़ेगी क्योंकि इस भर्ती को ज़बरदस्ती लटकाने की कोशिश की जा रही है। आप लोग एक चीज़ देखिए, यहाँ पे Group-D 2018 वाली जो हमारी भर्ती थी उसमें अभी तक ज्वाइनिंग का प्रोसेस चल रहा है, मतलब 5 साल बाद भी ज्वाइनिंग का प्रोसेस चल रहा है। तो ये वाली भर्ती का आप आइडिया लगा सकते हैं कि प्रोसेस कहाँ तक जाने की उम्मीद है। अभी आप लोग देख रहे हैं कि सभी जोन में अगर मैं ओवरऑल डाटा भी कलेक्ट करके आपको बताऊं, वैसे मैंने एक वीडियो में पैनल का डाटा कलेक्ट करके बताया था, अभी भी लगभग 18 से 20 हज़ार छात्रों का तो पैनल ही आना बाकी है। और जिनका पैनल आ गया है उनकी ज्वाइनिंग का अगर मैं परसेंटेज निकालूं, क्योंकि अप्रॉक्स डाटा हमारे पास नहीं है, मतलब एग्जैक्ट डाटा हमारे पास नहीं है, लेकिन अप्रॉक्स में अगर मैं आपको बताऊं तो 50% छात्रों की भी अभी ज्वाइनिंग नहीं हुई है, क्योंकि ये रोजगार मेले और इसमें, आ, मोदी जी का चेहरा चमकाने के लिए उस तरह से इसको यूज़ किया जाता है, तो भर्ती को ज़बरदस्ती लटकाया जाता है, क्योंकि आपको पता है कि जितना नज़दीक ये इलेक्शन तक जाएगा उतना इलेक्शन में बोलबाला हो जाएगा कि भाई इतनी पदों पर जो है हमने भर्ती कराई है। तो Group-D की भर्ती को ज़बरदस्ती लटकाने की कोशिश की जा रही है, ये बात बिल्कुल सही है। अदरवाइज ज्वाइनिंग का प्रोसेस और भी फास्ट हो सकता था। ईस्टर्न railway में देखो आप लोग, छात्रों के पैनल आ गए हैं, तीन तीन पैनल आ गए हैं, लेकिन उसके बाद ज्वाइनिंग का कोई नामो निशान नहीं है, किसी को ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिल रहा है। सिर्फ मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं कि खाना पूर्ति करने के लिए बताया जा रहा है कि पैनल आ गया, आपका सिलेक्शन हो गया। पाँच पाँच साल से स्टूडेंट वेट कर रहे हैं, ठीक है। तो हालत बहुत ख़राब है Group-D में, और सीधा सीधा इसको अगर आप कनेक्ट करेंगे तो ये वोट बैंक से कनेक्टेड है, क्योंकि वोट लेने के लिए ही इस भर्ती का इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि नंबर बड़ा है, एक लाख पद बड़ा नंबर है, ठीक है। अब इसी के, अ, अगर हम लोग देखें इसी के रिगार्डिंग नेक्स्ट रोजगार मेले के बारे में, तो नेक्स्ट रोजगार मेला जो है आपका बताया जा रहा है कि तेरह जून को कंडक्ट कराया जाना है, और तेरह जून को रोजगार मेले में फिर से कुछ लेटर्स बटेंगे, फिर उनकी ज्वाइनिंग नहीं आएगी। जो फर्स्ट रोजगार मेला हुआ था उसके भी कुछ स्टूडेंट अभी भी मेरे से पूछते हैं कि सर हमारी ज्वाइनिंग नहीं आई है, ठीक है। बोला ऐसा जाता है कि रोजगार मेले वाले दिन ही आपकी ज्वाइनिंग भेज दी जाएगी, लेकिन ज्वाइनिंग अभी तक नहीं आई है फर्स्ट रोजगार मेले की। और अभी यहाँ पे तीसरा, यहाँ पे जो है रोजगार मेला I think तीसरा है, पता नहीं चौथा है, लेकिन जो भी है तेरह जून को बताया जा रहा है कि फिर से रोजगार मेला होगा। ये डॉक्यूमेंट आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो यहाँ पे Group-D वाले एस्पायरेंट को, अ, पेशेंस रखने की तो आदत पड़ जाएगी, क्योंकि पाँच साल से पेशेंस ही रख रहे हैं। अब यहाँ पे मेरा सिर्फ इतना सा कंसर्न है कि सभी टीचर्स को, सभी स्टूडेंट को मिलकर एक बड़ा ट्विटर कैंपेन ऑर्गेनाइज करना चाहिए, जिसमें एटलीस्ट पुरानी भर्ती तो जैसे चलेगी वैसे चला ही रहे हैं, एटलीस्ट नई भर्ती के बारे में जो है कुछ अपडेट मिले छात्रों को, क्योंकि जो स्टूडेंट सेलेक्ट नहीं हो पाए हैं उनको यहाँ पे एटलीस्ट एक, आ, जो है अपना, आ, कह सकते हैं कि टारगेट मिले कि किसकी उनको तैयारी करनी है, ठीक है। आपकी इस बारे में क्या राय है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।